नमस्ते। तो आज हम एक और रीडिंग करने वाले हैं और आज जैसे कि आपको पता ही है, आज है full moon, ऊपर से गुरु paurnima है आज। ओके, तो गुरु paurnima की सबसे पहले आपको सबको शुभकामनाएं। और आज हम देखेंगे कि इस full moon का क्या असर होगा इस रिश्ते पर, आप दोनों की एनर्जी क्या कुछ आएगी, मैं आपको बताऊंगी जो भी यहाँ पर आएगा। ओके, तो देखते हैं फिर क्या आता है। स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। सबसे पहले आपको कर देना है लाइक, फोकस करना है अपने पार्टनर के ऊपर। I hope अभी तक आपने लाइक कर दिया होगा। देखते हैं इस full moon का क्या असर होगा इस रिश्ते पर, आप दोनों के एनर्जी पर। ओके, सबसे पहले अगर मैं बता दूं तो जो चीज़ें रुक रुक के चल रही थी ना गाइस, अब वो फास्ट आगे बढ़ेगी। अगर ये इंसान अपने दिल की बात नहीं बोल रहा था ना, तो आने वाले समय में ये इंसान मतलब बोलेगा अपने दिल की बात, जो भी है, चाहे अच्छी हो चाहे बुरी हो, जो भी है इसके दिल में वो बोलेगा आपसे। ओके, कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी हैं कि कोई चीज़ ऐसी थी, अ, देखो मुझे तो यहाँ पर ऐसी एनर्जी आ रही कि, अ, कुछ फाइनेंशियल की वजह से, अ, कुछ पेंटाकल्स यहाँ पर जो दिखाई दे रहे हैं, हो सकता है कि आपके पार्टनर पैसों के पीछे भाग रहे थे, या हो सकता है कि इंसान अपने बिजनेस के लिए, अपने करियर के लिए आपसे दूरियां बना रहे थे, चाहे कुछ भी हो, ठीक है। ऐसी एनर्जी यहाँ पर है कि आपके पर्सन जिस कदर, अ, इस रिश्ते से दूर भाग रहे थे या जिस कदर आपसे दूर भाग रहे थे, तो अब ये इंसान समझ पाएगा कि इस रिश्ते से दूर भागकर या आपसे दूरियां बनाकर कुछ चीज़ें हल नहीं होने वाली, कुछ चीज़ें ठीक नहीं होने वाली। ये समझना भी बहुत ज़रूरी है। जब तक इंसान समझ नहीं पाएगा, जब तक इस इंसान को समझ में ही नहीं आएगा कि उसने क्या गलतियां की है या उसको क्या कुछ ठीक करना चाहिए। देखो, चाहत को दबा रहे थे आपसे, इस इंसान ने अपने मन को सिकुड़ लिया था, इस इंसान के मन में क्या चल रहा था आपको पता नहीं चल रहा था। जिस तरह से यहाँ पर एनर्जी है, आपके पार्टनर उदास भी है और इस full moon की एनर्जी हो सकती है कि आपके पार्टनर ज़्यादा उदास हो, ठीक है। ऐसी भी एनर्जी यहाँ पर है कि ये full moon का असर इस इंसान के ऊपर इस कदर होगा कि इनकी परेशानियाँ भी बढ़ सकती हैं, इनकी उदासी भी बढ़ सकती है। लेकिन एक, अ, क्या होता है कि एक दुख दर्द का भी अंत होना ही है, कभी ना कभी दुख दर्द का अंत भी होना ही होना है। मतलब एक जैसे कि होते हैं ना एनर्जी कि मृत्यु के बाद क्या हो सकता है, एक रिबर्थ ही हो सकता है ना। तो बहुत लोग यहाँ पर ऐसे कि इस, इस अंत तक आपने दर्द और परेशानियां इस रिश्ते में झेली है कि अब सिर्फ एक रिबर्थ ही हो सकता है और कुछ नहीं हो सकता। अगर होगा तो कुछ भला ही हो सकता है और कुछ नहीं हो सकता। इस कदर यहाँ पर मुझे एनर्जी है कि बहुत लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि आप दोनों के बीच में जो भी परेशानी का सामना आप कर रहे थे, अब ये आने वाले समय में सारी परेशानियाँ खत्म हो जाएगी और एक न्यू रिबर्थ। जिस कदर इस रिश्ते में परेशानी का सामना आपने किया है कि वो आपके साथ इस रिश्ते की नई शुरुआत नहीं कर सकता, वो आपसे शादी नहीं कर सकता, अगर कुछ बातें ऐसी हैं तो इस कदर इस रिश्ते में चेंजेस आते हुए दिखाई दे रहे हैं। तकलीफ का सामना तो आप दोनों ने किया है, जिस तरह से यहाँ पर एनर्जी आई है, हो सकता है कि एडिक्शन सा फील हो रहा है इस इंसान को आपके लिए। और ये जो ये जो full moon की एनर्जी है आपके पार्टनर को तकलीफ दे रही है। इस इंसान ने भले ही कुछ ऐसा डिसाइड नहीं किया था कि वो आपसे दूर जाए, ठीक है, भले इस इंसान ने कुछ ऐसा सोचा नहीं था कि वो आपको तकलीफ देगा, लेकिन चीज़ें घटित होती रही, ठीक है। और आपके पार्टनर जो इस कदर यहाँ पर एनर्जी है, मुझे ऐसा लगता है कि इस इंसान को समझ में आ जाएगा कि उसने जो किया गलत किया आपके साथ, और एक आपको न्याय देने के बारे में सोचेंगे। देखो, मुझे तो यहाँ पर सैजिटेरियस की एनर्जी बहुत ज़्यादा लग रही है। कैप्रिकॉन हो सकते हैं आपके पर्सन, सैजिटेरियस हो सकते हैं, लिब्रा हो सकते हैं, टॉरस राशि भी है यहाँ पर, ठीक है। और स्कॉर्पियो की एनर्जी यहाँ पर बीच में ही आई है, ओके। ये जो सिंबल बनाई ये स्कॉर्पियो का है। मुझे ऐसा लगता है कि इंसान ऊपर से बहुत सख्त दिखा रहा हो, लेकिन अंदर से उतना ही मतलब मोम की तरह ही इंसान, ठीक है, जल्दी पिघल जाता है, लेकिन दिखाता ऐसा है कि बहुत ज़्यादा गुस्सैल है या इसको बहुत आपसे प्रॉब्लम है या इसके मन में बहुत गुस्सा है, लेकिन अंदर ही अंदर मोम की तरह पिघल जाता है इंसान। चाहे आपके फ़ोटो देखकर या आपके बारे में सोचकर, पुरानी यादों में खोकर, वो इतना ज़्यादा मतलब घुल मिल जाते हैं आपकी यादों में। जिस तरह से यहाँ पर एनर्जी है, अब मुझे यहाँ पर बहुत स्ट्रांग ऐसा फील हो रहा है कि आपके पर्सन आपसे बात करेंगे, कॉल मैसेज आने वाले समय में आपको रिसीव हो सकता है। मे बी किसी किसी के लिए हो सकता है यहाँ पर नंबर नाइन की एनर्जी मुझे बहुत ज़्यादा आ रही है। नौ हफ्तों में, नौ दिन में आपके पार्टनर की तरफ से कुछ ऐसा कॉल मैसेज आपको रिसीव हो सकता है, आप दोनों की बात हो सकती है। और मुझे यहाँ पर ऐसी भी एनर्जी आ रही है कि कुछ लोग यहाँ पर ऐसा हो सकता है कि आपके पार्टनर और आप शायद एक जगह पर काम करते हो, या हो सकता है कि आपके पार्टनर ने जॉब छोड़ दिया हो या आपने जॉब छोड़ दिया हो, या जॉब की वजह से कहीं दूर आप दोनों एक दूसरे से दूर चले गए हो, या आपके पार्टनर कहीं शिफ्ट हो गए हो। कुछ ऐसी भी एनर्जी यहाँ पर है। मुझे यहाँ पर ऐसा क्यों दिखाई दे रहा है कि कोई एक इंसान दूसरे को, देखो यहाँ पर अगर आपको दिखे तो कोई एक इंसान है जिसको पीछे से कोई पुश कर रहा है कि आगे बढ़ो। हो सकता है कि ये आपके पार्टनर की एनर्जी है, ये आपके पार्टनर है और आप ये हो, और आप हमेशा इस इंसान को पुश करते रहे हो आगे बढ़ने के लिए, चाहे वो करियर के लिए हो, चाहे रिश्ते में हो। और ये मुझे आपकी एनर्जी दिखाई दे रही है और ये आपके पार्टनर है कि आप इस इंसान को हमेशा ही मोटिवेट करते आए हो, हमेशा ही इस इंसान को आगे बढ़ने में आपने बहुत हेल्प की है। ऐसी भी एनर्जी मुझे यहाँ पर है। ये जो इंसान है बहुत ज़्यादा ऐसी एनर्जी है कि एक ऐसी सिचुएशन में था कि इसको समझ में ही नहीं आ रहा था कि वो एक्शन ले तो क्या ले। एक ऐसी एनर्जी यहाँ पर मुझे आ रही है कि आपके पार्टनर किसी आ, ऐसे गोल में अटक गए थे, या इस इंसान ने कोई गोल बनाया था उसके पीछे भाग रहे थे। कुछ तो ऐसी एनर्जी है कि इंसान ना आपसे दूरियाँ बना रहा था और किसी और चीज़ पर बहुत ज़्यादा फोकस कर रहा था, और अब ये full moon की जो एनर्जी है आपके पार्टनर को ये एहसास हो जाएगा कि उसकी ज़िंदगी में उसका करियर जितना ज़रूरी है, जितना फाइनेंस ज़रूरी है, जितना बिजनेस जो कुछ भी वो करते हैं, उतने ही ज़रूरी आप भी हो।
ठीक है, ये full moon की खासियत है यहाँ पर कि इस इंसान को एहसास हो जाएगा। जे से उनका नाम शुरू हो सकता है, ओके। और जिस तरह से यहाँ पर एनर्जी आई है, और मुझे यहाँ पर ऐसा भी फील हो रहा है कि कभी ऐसा भी हुआ होगा आप दोनों के बीच में कि आपने इस इंसान को ब्लॉक कर दिया होगा, या ये वाइस वर्सा हो सकता है कि इस इंसान ने आपको ब्लॉक कर दिया होगा। जिस तरह से यहाँ पर एनर्जी आई है, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग मुझे ये फील हो रहा है कि कुछ फाइनेंस की वजह से हो सकता है, किसी किसी के लिए काम की वजह से हो सकता है इस इंसान ने आपसे दूरियां बनाई थी, ठीक है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो एक ऐसी भी आकृति मुझे दिखाई दे रही है कि इंसान आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करता है, ठीक है। Love बर्ड्स जैसी आकृति मुझे दिखाई दे रही है कि इंसान आपसे बहुत प्यार करता है और ये इंसान अपने जो भी गलतियां हैं अब स्वीकार भी करेगा, ठीक है। कैप्रिकॉन की एनर्जी बहुत स्ट्रांग है गाइस। यहाँ पर अट्रैक्शन, एक एडिक्शन बढ़ता जाएगा इस इंसान का आपके लिए। और मुझे ऐसी भी एनर्जी है कि एक, एक स्वस्तिक है यहाँ पर, एक बहुत ही शुभ बताता है, जो बहुत ही एक मंगल कार्य बताता है। मुझे तो लगता है कि कुछ लोगों के लिए शादी का अगर प्रपोजल आएगा तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आप दोनों के बीच में ये बात होगी कि आप दोनों को शादी करनी चाहिए या एंगेजमेंट करनी चाहिए, रिश्ता आगे बढ़ना चाहिए, चाहे कोई भी सिचुएशन हो, लेकिन यहाँ पर बहुत शुभ कार्य मुझे होते हुए दिखाई दे रहा है आने वाले समय में। और अब तक अगर आपके पर्सन फाइनेंशियल चिंता से बहुत चिंतित थे तो कोई इस इंसान को ऐसा अपॉर्चुनिटी मिलेगी या कोई ऐसी हो सकता है अचानक धन प्राप्ति के योग भी यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं कि कहीं से ना कहीं से इस इंसान को धन प्राप्ति भी हो सकती है, या आपको कहीं से ना कहीं से कोई सरप्राइज मिल सकता है, कोई गुड न्यूज़ मिल सकती है, या आपके पार्टनर कुछ ऐसी बात कह दे कि जो जिसके बाद आप बहुत खुश हो जाओ, ठीक है। नंबर सेवन की एनर्जी है यहाँ पर। और यहाँ पर क्रॉस रोड पर जैसे कि आपके पार्टनर खड़े थे, अब तक इस इंसान को समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करे क्या ना करे। और मुझे गाइस यहाँ पर ऐसी भी एनर्जी है कि हो सकता है कि इस रिश्ते में लॉन्ग डिस्टेंस में बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पर हैं, या इमोशनल डिस्टेंस आप दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा आ गया था, या कोई बेबी के लिए बहुत ट्राई कर रहा है अगर आप शादीशुदा हो, ऐसी भी एनर्जी यहाँ पर है। और जिस तरह से यहाँ पर एनर्जी आ रही है, बार बार मुझे एक बहुत ही ज़्यादा न्यू न्यू बॉर्न बेबी कैसे होता है, या सब कुछ एक नए से जीरो से शुरुआत हो सकती है। ये किसी किसी के लिए होगा कि एक, एक ज़ीरो से शुरुआत होगी, सब कुछ नयापन सा लगेगा, पुरानी बातें सब कुछ आप भूल जाओगे, एक नएपन से शुरू होते शुरुआत होते हुए मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। आपके पर्सन इस वक्त ऐसी एनर्जी में है कि बहुत हेल्पलेस एंड होपलेस सा फील करते हैं। इस इंसान को ना आपसे भी कभी-कभी इंसान इतना ज़्यादा ऐसा हो जाता है कि इसको आपसे भी कोई उम्मीद नहीं है। इस इंसान को लगता है आप भी इस इंसान का साथ नहीं दे रहे हो, एक इतना ज़्यादा निराशा की ओर इंसान चला जाता है। लेकिन आने वाले समय में अगर आज की एनर्जी देखी जाए तो सैडनेस है, हेल्पलेस एंड होपलेस सा भी फील करते हैं। लेकिन आगे की एनर्जी अगर हम देखी जाए तो इस रिश्ते में बहुत सारे बदलाव आते हुए दिखाई दे रहे हैं। और जिस तरह से यहाँ पर एनर्जी है, आप इस इंसान का साथ ज़रूर दोगे, लेकिन हो सकता है कि इंसान आपके एहसान को भूल जाता है। हो सकता है कि इस इंसान के ऊपर आपने बहुत एहसान किया, जिसके पहले भी एनर्जी आई थी कि आप इस इंसान को हमेशा पुश करते हो, आप चाहते हो कि इंसान आगे बढ़े, लेकिन ये इंसान भूल जाता है उन बातों को।
इस इंसान ने आपके लिए क्या किया ये इंसान हमेशा याद रखता है, लेकिन आपने इस इंसान के लिए क्या कुछ किया है आज तक ये इंसान हर वक्त भूल जाता है। ऐसी भी एनर्जी यहाँ पर बहुत ज़्यादा मुझे आ रही है, ठीक है। और क्या देखते हैं गाइस, हो सकता है या तो बहुत पैसों के कंजूस भी हो सकते हैं, इस इंसान को खर्च करना आपके ऊपर पसंद नहीं है। आ, ऐसा नहीं कहती कि ये इंसान आपसे प्या, प्यार नहीं करते, लेकिन इस इंसान का जो स्वभाव है थोड़ा कंजूस टाइप का हो सकता है, या हो सकता है पैसों की कमी है इस वजह से ऐसा कर रहे हो, लेकिन हाँ खर्च करने में ज़रा कंजूसी दिखाते हो। जब भी आपने देखा होगा कि जब भी आप दोनों मिलते हो, जब भी आपके ऊपर कुछ खर्च करने की बारी आती है तो ये इंसान एक कदम पीछे चला जाता है, ये इंसान खर्च करने में कंजूसी करता है। ऐसे भी यहाँ पर मुझे बहुत स्ट्रांग एनर्जी आ रही है। और कुछ लोगों के लिए तो इस इंसान को वो ट्रिगर मिलने वाले हैं, चाहे इस इंसान के घर वालों की तरफ से हो, चाहे किसी की भी तरफ से हो, कोई इस इंसान को ट्रिगर करेगा या आपकी पुरानी बातें भी इस इंसान को ट्रिगर कर सकती है। आपने अगर इस इंसान को कुछ बोला है कि तुम ये करो, तुम ये कर सकते हो, ऐसा है वैसा है, जो कुछ भी आपने पास में इस इंसान के साथ बातें बोली थी वो बातें भी इस इंसान को याद आ सकती है, इस इंसान को पुश कर सकती है, ठीक है। और हो सकता है कि इंसान पहले ये बात नहीं समझ रहा था, अगर आप इस इंसान को कुछ समझाने की कोशिश करते थे तो इस इंसान को बहुत बोर होता था, इस इंसान को लगता कि वो कहाँ आके फंस गया। हो सकता है कि आप इस इंसान को लेक्चर के ऊपर लेक्चर देते थे और ये इंसान परेशान हो गया था उन बातों से कि कहाँ आके फंस गया यार। ऐसी कुछ एनर्जी भी आपके पार्टनर की है। और आने वाले समय में आप इस इंसान के अंदर वो ट्रांसफॉर्मेशन देखोगे कि इंसान बदल रहा है, आपकी बातों ने इस इंसान को बदल दिया है, ये ट्रांसफॉर्मेशन आप इस इंसान के अंदर देखोगे। कुछ लोगों के लिए कोई कर्मा हो सकता है, हो सकता है कि कोई पास्ट लाइफ कर्मा हो, जैसे कि एक सर्कल बना है यहाँ पर। हो सकता है कि आप देखो, हमें तो पता नहीं होता कि हमने पिछले जन्म में क्या कर्म किए हैं, ठीक है। हो सकता है कि कोई पास्ट लाइफ कर्मा था जो आपको रिलीज़ करना ज़रूरी था। अगर आपको बहुत ज़्यादा दर्द, इतना ज़्यादा दर्द कि आपसे वो बर्दाश्त भी नहीं हो रहा था, इतनी ज़्यादा तकलीफ से आप अगर गुजरे हो, तो डेफिनेटली आपका कोई पास्ट लाइफ कर्मा हो सकता है जो आपको रिलीज़ करना ज़रूरी था। परेशान नहीं होना। यहाँ पर लक्ष्मी की कृपा होते हुए दिखाई दे रही है मुझे, या तो आपके पार्टनर के ऊपर लक्ष्मी की कृपा होगी या आपके ऊपर लक्ष्मी की कृपा होगी। कोई ऐसी बात बनने वाली है जिसके बाद लक्ष्मी का आगमन आप दोनों के जीवन में हो सकता है। कुछ ऐसी बात बनेगी जिसके बाद कहीं से ना कहीं से धन प्राप्ति या तो आपके पार्टनर को होने वाली है या तो आपको, या कोई सडनली चेंज होने वाला है, या कोई गिफ्ट मिलने वाला है आपको, या ये इंसान आपके ज़िंदगी में वापस आएगा, ये भी आपके लिए बहुत बड़ा गिफ्ट है। ओके, यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं कि आपके पार्टनर आइसोलेशन की एनर्जी में थे, बहुत ज़्यादा तकलीफ में थे, और अब ये आने वाला समय इस इंसान को इस एनर्जी से बाहर निकलने के लिए मदद करने वाला है। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी कोडिपेंडेंसी बहुत ज़्यादा थी आप दोनों के बीच में, और ये कोडिपेंडेंसी की वजह से भी बहुत तकलीफ़ का सामना आपने किया है। हो सकता है आप इस इंसान के बिना बिल्कुल नहीं रह सकते थे और कभी-कभी इस इंसान को डर लगता था कि इतनी ज़्यादा कोडिपेंडेंसी जो आपके अंदर है इस इंसान के लिए ठीक नहीं है। इस कोडिपेंडेंसी से बाहर निकलना ज़रूरी है। अगर आपको लगता है, ठीक है, यहाँ पर पंख भी दिखाई दे, मुझे लगता है कि एंजल की ब्लेसिंग तो आपके ऊपर है, या ये पार्टनर बड़ा फ्रीडम लवर हो सकता है, इसको हमेशा आज़ादी चाहिए। अगर ऐसी भी कुछ एनर्जी है तो देखो गाइस, मुझे ऐसा लगता है कि हर किसी की ज़िंदगी है, अगर आप रोक टोक करोगे तो सामने वाला परेशान तो होगा। अगर आपके पार्टनर फ्रीडम लवर है और हमेशा ही आप इस इंसान को टोकते आए थे तो आपको ये बंद कर देना है। हर किसी की ज़िंदगी है, वो अपने विचारों का स्वतंत्र है, वो अपनी ज़िंदगी खुद के तरीक़ों से जी सकता है। तो आपका रोक टोक करना शायद इस इंसान को पसंद नहीं था और ये एक बहुत बड़ी वजह हो सकती है कि इंसान दूर भागता रहा है आपसे, ठीक है। अगर आप इस इंसान को ऐसे रोक टोक कर रहे थे तो आप सोचो, ठीक है, इसके ऊपर आपको सोचना चाहिए। और मुझे ऐसा लगता है कि कुछ चीज़ों के लिए कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया इस रिश्ते में, या तो आपके पार्टनर की तरफ से बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया या तो आपकी तरफ से, ठीक है। अगर छोटी छोटी चीज़ों के लिए कॉम्प्रोमाइज़ कर जाओगे तो बहुत बेहतर रिश्ता ये बन सकता है। अब हम टैरो से जानते हैं, ठीक है, इसको हटा देते हैं। पहले हम मूनोलॉजी से देखेंगे क्या कुछ एनर्जी हमें यहाँ पर मिलती है। फोकस करना है आपको अपने पार्टनर के ऊपर, जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है लाइक कर देना है आपको। देखते हैं आपके पर्सन की एनर्जी क्या है। ओके, ठीक है, तो सबसे पहला कार्ड, ओके, देखो मैंने पहले बोला था कि इसके लाइफ में कुछ प्रॉब्लम हो सकते हैं। इससे खूबसूरत कार्ड, ओ my God, Libra का कार्ड है, जस्टिस का कार्ड है, a win win outcome is forecast. तो जीत होने वाली है। आपके पार्टनर खुद भी यही चाहते हैं कि वो इस रिश्ते में जीत लेकर आए। देखो इस इंसान के लिए आपने बहुत कुछ किया था, मैंने बोला था ना, इस रिश्ते की एनर्जी यही है। आपका जो हार्डवर्क है वो अब उसका रिवॉर्ड आपको मिलने वाला है। कैप्रिकॉन हो सकते हैं आपके पार्टनर, लिब्रा हो सकते हैं, कैंसर हो सकते हैं, या आपकी भी एनर्जी हो सकती है। आपके पार्टनर के लाइफ में जो भी पर्सनल इशू है उसके ऊपर अब कोई ना कोई उपाय उनको मिलेंगे, ठीक है। जैसे कि अगर पैसों की प्रॉब्लम है तो कैसे ना कैसे पैसा आएगा। कोई भी इनकी प्रॉब्लम हो तो उसके ऊपर कोई सोल्यूशन निकलेगा और उसके बाद ये इंसान ना फ्री माइंड हो जाता है। देखो इंसान की ज़िंदगी में हर तरफ कोई प्रॉब्लम है, ठीक है। अगर उसकी पर्सनल लाइफ बिल्कुल ठीक नहीं चल रही है, उसके घर में हज़ारों प्रॉब्लम चल रहे हैं, झगड़े चल रहे हैं, फसाद चल रहे हैं, उसके लाइफ में फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, तो इंसान क्या प्यार करेगा? मतलब उसके दिल में जज्बात तो है, लेकिन वो क्या सोचेगा आपको लेकर, कैसे आगे बढ़ेगा? अगर शादी की भी बात करेगा तो कैसे करेगा, क्योंकि उसके खुद के लाइफ में इतने प्रॉब्लम है। तो जो कुछ भी इस इंसान के लाइफ में प्रॉब्लम है अब सॉल्व होते जाएंगे, ठीक है। और कैप्रिकॉन की एनर्जी है, बहुत ही ज़्यादा हार्डवर्क आपके पार्टनर आने वाले समय में कर सकते हैं और आपने जो इस रिश्ते के लिए हार्डवर्क किया है उसका रिवॉर्ड आपको ज़रूर ज़रूर मिलेगा।
और आपकी जीत होगी, ठीक है। आपके पार्टनर खुद आपको जस्टिस देना चाहते हैं क्योंकि लिब्रा का कार्ड है, ठीक है। और खूबसूरत एनर्जी क्या हो सकती है गाइस, और देखते हैं। फोकस करना है आपको अपने पार्टनर के ऊपर, देखते हैं क्या हमें मिलता है। देखो यहाँ पर अगर कोई थर्ड पार्टी थी ना तो ये भी चेंज होने वाला है। मुझे ऐसा लगता है द मैजिशियन, ये इंसान एक ऐसा है ना बहुत चालाक, इसने चालाकियों के साथ अपने काम निकलवा लिए, ऐसा भी हो सकता है कुछ लोगों के लिए, ठीक है। चालाक है आपके पर्सन। थ्री ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी है, टोरस वर्गो कैप्रिकॉन है, यहाँ पर मैजिशियन है, एक्वेरियस हो सकते हैं, और यहाँ पर है कैंसर स्कॉर्पियो पाइसी, और बॉटम में क्या है, यहाँ पर है नाइन ऑफ सोर्ड्स, ओके। तो देखो मुझे ऐसा लगता है कि जिस तरह से यहाँ पर एनर्जी आई है, आपके पर्सन भले खुद को दिखा रहे कि वो खुश हैं, लेकिन ये full moon इस इंसान को बहुत उदास करने वाला है। बहुत सैडनेस की एनर्जी यहाँ पर आई है। इस इंसान की रातों की नींद उड़ जाएगी अगर ये इंसान आपके साथ जस्टिस नहीं करेगा ना। अगर देखो बुरा किया है इस इंसान ने आपके साथ तो इसको जस्टिस तो करना ही पड़ेगा आपके साथ, ठीक है। और अगर ये इंसान नहीं करेगा, इस इंसान को बातें रियलाइज़ नहीं होंगी तो तकलीफ में गुजरेगा इंसान, इसकी रातों की नींद भी गायब है। तो जिस तरह से यहाँ पर एनर्जी है, मुझे ऐसा लगता है आपके पर्सन ये खुद ही समझ पाएंगे। और कुछ लोगों के लिए फाइनेंशियल प्रॉब्लम बार बार यहाँ पर आ रहा है कि फाइनेंशियल प्रॉब्लम है। आपके पर्सन आपको अपने दिल के बात बोलने के बारे में सोचेंगे, अपने दिल की जज्बात बोलने के बारे में सोचेंगे, और बहुत होशियारी से, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा हो सकता है इस इंसान ने माइंड गेम भी बहुत खेले आपके साथ पास्ट में, ठीक है, आपके भोलेपन का फ़ायदा उठाया, आपके साथ माइंड गेम खेले, और ये बात भी इस इंसान को रियलाइज़ होगी। इस इंसान के लिए ना आने वाले समय में आप एक चुंबक बनने वाले हो कि इंसान आपकी तरफ खींचा चला आएगा, ये इंसान अपने आप को रोक नहीं पाएगा, ओके। ऐसी भी एनर्जी यहाँ पर बहुत ज़्यादा है। uh, मुझे यहाँ पर ऐसा लगता है कि आपके पर्सन जिस एनर्जी में है वो फैसला नहीं ले पा रहे थे, मे बी किसी और की वजह से इंसान फैसला नहीं ले पा रहा था, कोई और था जो इस इंसान को भड़का रहा था, या कोई घर वाले हो सकते हैं, या कोई फ्रेंड हो सकते हैं, कोई तो था जो इस इंसान को फैसले लेने में बीच में टांग अड़ाने की कोशिश कर रहा था, या इंसान को सीधे तरीके से आपसे बात नहीं करने दे रहा था। लेकिन अब आपके पर्सन समझ पा रहे हैं कि किसी और की वजह से ही वो इस रिश्ते में कोई फैसला नहीं कर पाया। और मुझे तो यहाँ पर जो एनर्जी आई है, आपके पर्सन भगवान को मांगने वाले हैं, आपको दुआओं में मांगने वाले हैं। और देखो आपके पार्टनर को एक बात तो समझ में आएगी कि इस रिश्ते में अगर वो आपके साथ न्याय नहीं करेंगे, अगर वो आपके लिए जस्टिस नहीं करेंगे, तो इंसान खुद भी कभी खुश नहीं रह सकता। द मैजिशियन की एनर्जी है यहाँ पर, द सन की है। आपके पर्सन की खुशियाँ जैसे कि खो गई है आपके बिना, और अगर इन खुशियों को अगर वापस लेकर आना है तो वो आपके साथ डेफिनेटली न्याय करेंगे, ठीक है। और क्या है, देखो गाइस, भागते हुए आएंगे, गुस्से वाले हो सकते हैं कुछ लोगों के लिए। इस इंसान की गुस्सों की वजह से भी आप दोनों के बीच में बहुत प्रॉब्लम का सामना आप दोनों ने किया है। अगर ऐसा कुछ है तो वो समझ पाएंगे, लेकिन वो एक्शन भी लेंगे और सही तरीके से इस रिश्ते के लिए आगे भी बढ़ेंगे, ठीक है।
देखो टेन ऑफ पेंटाकल्स, आपके पार्टनर को क्या समझ में आएगा कि अगर वो आपके साथ न्याय करते हैं, अगर वो आप देखो कुछ लोगों तो यहाँ पर ऐसा भी हो सकता है कि आपके पार्टनर ने आपको सपने दिखाए बहुत और फिर बाद में ये इंसान खुद उस सपनों से खुद भी दूर चला गया, ठीक है, और आपके भी वो जो सपने थे उनको चूर चूर कर दिया। तो जो यहाँ पर एनर्जी आई है, आपके पार्टनर को एक बात समझ में आएगी कि जब तक वो आपके साथ न्याय नहीं करेगा, जब तक आपके सपनों को पूरा नहीं करेगा, या अगर इस इंसान ने कोई वादा किया था आपसे, अगर उस वादों को नहीं निभाएगा तो इंसान खुद भी खुश नहीं रह सकता। ये इंसान समझ पा रहा है कि आप ही उसकी खुशियाँ हो, आपकी उसका मतलब जीवन का सब कुछ अगर है कोई तो वो आप हो। ये आपके पार्टनर को समझ में आने वाला है, ठीक है। टेन ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी यहाँ पर आई है। अ, मुझे ऐसा भी लग रहा है कि कुछ लोगों के लिए फाइनेंशियल प्रॉब्लम तो है ही, लेकिन कुछ लोगों के लिए इनका परिवार का भी कुछ इशू हो सकता है, उसकी वजह से भी इंसान अब तक एक्शन नहीं ले पा रहा था। कुछ लोगों के लिए ऐसा भी हो सकता है गाइस। तो ये कुछ असर है full moon का। अब देखते हैं आपके लिए इस वक्त क्या बताना ज़रूरी है, यूनिवर्स आपको क्या बताना चाहते हैं इस वक्त। सबसे पहला कार्ड, कोई बर्डन है आपके, जैसे कि सीने पर कोई बोझ है, किसी दर्द से, किसी तकलीफ से आपको रिलीज़ करना है खुद को, कोई निगेटिविटी है जिससे वो रिलीज़ करना है। किसी किसी के ऊपर बहुत जिम्मेदारियां हैं, या हो सकता है कि आप एक से ज़्यादा काम करने की कोशिश कर रहे हो। देखो ये अच्छी बात है कि आप मल्टी टैलेंटेड हो, ये अच्छी बात है कि आप एक से ज़्यादा काम कर सकते हो, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि किसी एक काम के ऊपर फोकस करना भी बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप सब काम एक तरह एक, अ, साथ करने की कोशिश करोगे तो कोई एक काम भी पूरा नहीं होगा। तो कोशिश करो एक काम के ऊपर फोकस करने की, एक काम को कंप्लीट करने की कोशिश करो। अभी इस वक्त आपको करेज की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। यूनिवर्स आपको कहते कि देखो करेज तो आपके अंदर होना ही चाहिए, आप किसी से डर नहीं सकते, आप जीवन की मुश्किलों से डर नहीं सकते। अगर आपके अंदर करेज नहीं होगा तो आप लाइफ में आगे कैसे बढ़ोगे। तो देखो जीवन में बहुत मुश्किलें आएंगी, अभी भी है, इसके आगे भी आएंगी, ठीक है। लेकिन अगर आप हिम्मत से खड़े रहते हो, अगर आप हिम्मत दिखाते हो कि नहीं जो चाहे हो जाए मुझे आगे बढ़ना है। देखो ये स-, ये जो पौधा है, ये जो, ये जो पौधा है, इसके लिए इस पत्थर से बाहर निकलना इतना आसान नहीं था, ठीक है। इस पत्थरों से बाहर निकलना बहुत मुश्किल था इसके लिए, लेकिन फिर भी इसने हिम्मत नहीं हारी। ये इस पत्थर से बाहर निकला, ये बीज, बीज बोलते हैं इसको, ठीक है। इस बीज को इससे बाहर निकलना बहुत मुश्किल था, लेकिन फिर भी ये बीज इस पत्थर से बाहर निकला और इतना बड़ा देखो फूल भी आए हैं उसको। तो हिम्मत करोगे तो आगे बढ़ोगे, अगर हिम्मत हारोगे तो फिर ये आपके लिए मुश्किल हो सकता है। तो आपको करेज नहीं हारना है। नंबर सिक्स आपके लिए खास हो सकता है। गाइडेंस ले सकते हो। अगर आपको लगता है कि कोई बात आपके समझ में नहीं आ रही है, अगर आपको लगता है कि गाइडेंस लेना ज़रूरी है, तो डेफिनेटली आपको गाइडेंस लेनी चाहिए। धीरे धीरे ही सही, लेकिन आगे तो बढ़ना है आपको। आप बहुत स्टक हो गए हो, बहुत लोग यहाँ पर ऐसे ही कि आप आगे ही नहीं बढ़ रहे हो, या कोई डर आपको पीछे लेकर आ रहा है। कोडिपेंडेंसी भी आपके अंदर बहुत ज़्यादा है। किसी के ऊपर डिपेंड नहीं रहना है, अपने गुस्से को आपको कंट्रोल करना है। गुस्सा करके कुछ भी ठीक नहीं होने वाला, तो आपको अपने गुस्से को कंट्रोल करना है।
कोडिपेंडेंसी से बाहर निकलना है, धीरे धीरे इसे आगे बढ़ना है। अगर ज़रूरत लगी तो आप किसी से गाइडेंस ले सकते हो। हिम्मत के साथ आगे बढ़ोगे तो आपको कोई नहीं रोक सकता। ये गाइडेंस आज आपके लिए ईश्वर यूनिवर्स देना चाहते हैं। I hope आपको रीडिंग पसंद आई हो। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।